omshanti, आप सबको स्वागत है। आज हम 10 सितंबर की ईश्वर वरदान में आ पहुँचे हैं। तो अधीनता एक चीज़ है और अधिकार एक चीज़ है। अधीनता हो गई कि हम और के ऊपर निर्भर हो गए, चीज़ों के ऊपर निर्भर हो गए, प्राप्ति के ऊपर निर्भर हो गए, काम पूरा हुआ तो खुश हुए, काम नहीं पूरा हुआ तो दुखी हो गए, किसी ने बात मान ली तो हम बहुत खुश हो गए, सुखी हो गए, किसी ने बात नहीं मानी तो हम बहुत इरिटेटेड, फ्रस्ट्रेटेड हो गए। ये हो गई अधीनता। इसको हम अधिकारीपन नहीं कहेंगे। लेकिन परमात्मा चाहते हैं कि हम अधीनता से हम अधिकारीपन की तरफ मूव करें। परमात्मा स्टेबल माइंडेड है in the whole world, the most stable mind in the whole world अगर देखा जाए तो God has the most stable mind in the whole world, क्योंकि वो सबसे स्थिर बुद्धि, सबसे ज्ञानी, सबसे विवेकशील आत्मा है इस सारे विश्व में। तो हमारा भी राइट है कि हमारा भी अधिकार है कि उनके पास में जो ज्ञान है, उनके पास में जो बुद्धि है, अगर हम उनको अपना पिता कहते हैं तो हमारे पास भी सारे गुण होने चाहिए, राइट। वो इसलिए नहीं होते हैं क्योंकि हम उनको जानते या मानते नहीं हैं। तो परमात्मा कहते हैं अपने पन के अधिकारी, अपने पन के अधिकार की अनुभूति द्वारा अधीनता को समाप्त करने वाले सर्वाधिकारी भवा। अधीनता हमने पता कर लिया किन किन चीज़ों के ऊपर अधीनता होती है हमारी। बाप को अपना बनाना अर्थात अपना अधिकार अनुभव होना। परमात्मा को अगर अपना बना लिया, कैसे अपना बनाते हैं? कुछ लोग सोचते हैं कि हम बहुत पूजा पाठ करेंगे, बहुत दान करेंगे, बहुत तप करेंगे, बहुत जप करेंगे और बहुत तीर्थ करेंगे और ये सारी चीज़ें जो भी हैं, ये भगवत गीता में तो लिखा हुआ है कि आप इनसे मुझे पा नहीं सकते हो। सेम चीज़ें गुरु ग्रंथ साहिब में भी लिखी हुई है कि आप जल चढ़ा करके, आप नौदा भक्ति करके आप मुझे पा नहीं सकते हो जब तक उनकी कृपा नहीं होती है। तो फिर कैसे पा सकते हैं जब तक परमात्मा पिता ये, ये ना जाने कि हाँ, इस बच्चे की कई जन्मों की भक्ति पूरी होगी, अब मुझे अपना परिचय इसको देना चाहिए, तब तक हमारा नंबर नहीं आता है। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं बाप को अपना बनाना अर्थात अपना अधिकार अनुभव होना, उनको अपना बनाना। फिर परमात्मा सिखाते हैं कि तुम मुझे कैसे याद करो, तुम मुझे कैसे, मुझे प्यार से याद करो, तुम मेरी बातों पर चलो तो तुम मुझे अपना बना सकते हो। जहाँ अधिकार है वहाँ ना तो स्व के प्रति अधीनता है। जहाँ अधिकार है हमारा परमात्मा के गुणों के ऊपर, शांति, सुख, आनंद, प्रेम, शक्ति के ऊपर है, तो वहाँ तो अपने ऊपर, अपने ऊपर भी हम अधीन नहीं हैं। वहाँ ना तो स्व के प्रति अधीनता है, ना संबंध संपर्क में आने की अधीनता है। ना हम अपने ऊपर अधीन होते हैं, अपनी खुशी के लिए अपने शरीर के ऊपर, अपने वस्तुओं के ऊपर, अपनी चीज़ों के ऊपर। ना ही हम किसी के संबंध, किसी के संपर्क में आने के बाद में हम संतुष्ट या खुश या शक्तिशाली महसूस करते हैं, क्योंकि हमारा साथी हमारे पास है परमपिता परमात्मा। कुछ लोग होते हैं जो कि बहुत बड़े-बड़े लोगों के साथ में अपना नाम, बहुत बड़े लोग, बड़े, बड़ी बड़ी पोजीशन वाले लोगों के साथ में अपना नाम लिखवा करके क्या होते हैं, बहुत अपना को स्ट्रांग समझते हैं। परमात्मा कहते हैं वो अधीनता है, उससे ऊपर मैं हूँ, तो तुम्हारा मेरे साथ संबंध कैसे है? ये चेक करना हमारा ज़रूरी है। ना संबंध संपर्क में आने की अधीनता है, ना प्रकृति और परिस्थितियों में आने की अधीनता है। प्रकृति मतलब पांच तत्वों का शरीर, अगर उसमें कोई बीमारी आ गई तो हम अधीन हो गए, हम ये नहीं कर सकते, हम वो नहीं कर सकते, हमसे ये नहीं होता, हमसे वो नहीं होता। तो परमात्मा कहते हैं जो मुझे पहचानते हैं, उनकी अधीनता इन चीज़ों के ऊपर भी कम हो जाती है। और ना ही परिस्थितियों के वो अधीन होते हैं कि अरे ये परिस्थिति ऐसी थी इसलिए मैं ये नहीं कर पाया, मैं वहाँ नहीं जा पाया, इससे नहीं मिल पाया। जब इन सब प्रकारों की अधीनता समाप्त हो जाती है, तब सर्व अधिकारी बन जाते हैं। जिन्होंने भी बाप को जाना और जानकर अपना बनाया, वही महान है और अधिकारी हैं। परमात्मा को जाना, परमात्मा को जानकर अपना बनाया, वही महान है और अधिकारी हैं। किसके अधिकारी हैं? परमात्मा के सुख, शांति, आनंद, ज्ञान, विवेक, शक्ति, इन सब चीज़ों के हम अधिकारी बन जाते हैं, जिसको आज सारी दुनिया ढूंढ रही है। अगर वो मिल जाए तो हम शांत हो जाएँ, सुखी हो जाए, मन स्थिर हो जाए हमारा। यही तो हम चाहते हैं, मन स्थिर हो जाए। तो वो सारी चीज़ें हमें तब मिलती हैं जब हम औरों की अधीनताओं से, जो चीज़ें संबंध संपर्क में अधीनता है, उनसे हम जब किनारा कर लेते हैं तो हमें परमात्मा के प्रति, परमात्मा से हमें वो सब कुछ प्राप्त होना शुरू होता है। जो अभी तक हम रस ले रहे थे लोगों के द्वारा, पदार्थों के द्वारा, चीज़ों को खरीदने के द्वारा, वो जब कम होना शुरू होता है तो परमात्मा के द्वारा रस मिलना शुरू हो जाता है और वहीं पर हमें सारे अधिकार मिलने शुरू हो जाते हैं परमात्मा के गुणों और शक्तियों के और ज्ञान के। तो ये होता कैसे है, ये सब कुछ आपको brahmakumaris में सिखाया जाता है। आप वहाँ पर आकर के परमात्मा के दिए हुए महावाक्यों को सुन सकते हैं, आप वहाँ पर पहचान सकते हैं कि परमात्मा है कौन, कहाँ रहते हैं, कैसे दिखते हैं। इंसान तो कहता है कि भगवान अनंत है, परमात्मा को कोई अंत ही नहीं है। अगर हम भी परमात्मा के बच्चे हैं तो आपसे एक चीज़ पूछूँगा, क्या आपके बारे में हर कोई जानता है अंदर से लेकर बाहर तक? क्या आप मेरे अंत को पहचान सकते हैं कि मेरे मन में हर सेकंड, हर क्षण मेरे मन बुद्धि में क्या चल रहा है, क्या प्लानिंग चल रही है, नहीं पहचान सकते हैं। तो आप मेरा अंत भी नहीं जान सकते हैं, तो आप परमात्मा का अंत भी नहीं जा सकते, सही बात है। लेकिन हाँ, ज्ञान जो है, ज्ञान का तो कुछ अंत नहीं है ना, उसका अंत नहीं है। लेकिन हमने ये कह देना कि परमात्मा का कोई अंत नहीं है, ये थोड़ा सा गलत हो जाता है। लेकिन हाँ, ज्ञान का कोई अंत नहीं है, ज्ञान अनंत है, वो कहना ठीक है। तो परमात्मा कौन है, परमात्मा का नाम क्या है, वो रहते कहाँ हैं, दिखते कैसे हैं, और ये सृष्टि का जो चक्र है उसका ज्ञान मिलना, इसके अंदर और गहराई में जाना, उसका कोई अंत नहीं है। लेकिन ज्ञान मिल सकता है, फिर ज्ञान में आप कितनी रुचि रखते हैं, कितने उसके गहराई में जाते हैं, वो आपके ऊपर होता है। तो फिर परमात्मा को पहचानना, परमात्मा को जानना, यही हमारा सबसे ऊंचा कार्य है इस धरती में आकर के। क्या आप वो कर रहे हैं? अगर नहीं कर रहे हैं तो आप brahmakumaris जाइए और सेवन डे का कोर्स करिए और उस लक्ष्य की तरफ आगे बढ़िए। omshanti इसके साथ।